सुनिए सुनिए पार्लेमेंट में कल कहा बीजेपी को लोगों ने आपने भाशन दिया भाशन के लिए माफी दीजिए मुझे कहते हैं सही बात बोलने के लिए माफी बोलूं माफी मांगूं भाईयों और भेनों मेरा नाम राहूल सबरकर नड़ी है मेरा नाम राहूल गांदी है मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नी मांगूगा मर जांगा बगर माफी नी मांगूगा और ना कोई कंग्रेस ओले माफी मंगेगा माफी नरेंद्र मोधी को मांगनी है नरेंद्र मोधी को देश से माफी मांगनी है और उनके जो असिस्टन्ट है अमित्रा उनको देश से माफी मांगनी है क्यों मांगनी है मैं आज आपको बताने आया हूँ सबसे पहले सबसे पहले ये देश की शक्ती इस देश की आत्मा इस देश की शक्ती इसकी अर्थ व्यवस्ता थी अर्थ व्यवस्ता है नहीं थी पूरी दुनिया हमारी ओर देखती थी कहती थी ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है ये देश अलग-अलग धर्मों का देश अलग-अलग जातियों का देश अलग-अलग विचारधारों का देश मिलकर एक साथ 9% GDP पर कैसे चल रहा है एक तरफ चीन दूसरी तरफ हिंदुस्तार चिंडिया बोलते थे चिंडिया चाइना और इंडिया दुनिया का भविश्य चाइना और इंडिया और ये देखिए ये प्याज पकड़े हुए आज ये प्याज पकड़े हुए आज 200 रुपए 200 रुपए हिंदुस्तान के अर्द्ववस्ता नरेंद्र मोदी ने स्वयम अकेले नश्ट कर दी खतम कर दी आप तो याद होगा आद बज़े रात को तीवी प्राए बाई और बैनो 500 रुपए का नोट 1000 रुपए का नोट मैं रद करने जा रहा हूं और ये प्याज पकड़े आज पकड़े आज तक दुख्सान हुआ वो ठीक नहीं हुआ आपसे जूट कहा आपसे जूट कहा कहा काले धन के खिलाफ लड़ाई है काले धन को खतम करना है प्रस्टा चार के खिलाफ लड़ना है जूट कहा माता बेनों के गरों से जेब से युवाओं के जेब से पैसा निकला और लाकों करोड रुपए अदानी और अनिल अंबानी के हवाले किये उसके बाद कपर सिंग टैक्स मनमौन सिंग जी ने कहा चतामरम जी ने उनसे कहा इसको आप बिना पाइलेट प्रोजेक्ट मत लागू कीजिए देश का नुकसान हो जाएगा जो हमने बनाया है पुरे देश ने प्यार से घून पसीने से अर्थ्यवस्ता खड़ी की है नश्ट हो जाएगी नरेंद्रमोदी कहतें नहीं मैं तो बारा बचे रात को गबबर सिंग टैक्स लागू करके ही दिखाऊंगा कर दिया और हुआ क्या 42 साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज क्या 9% GDP growth rate होती थी आज 4% पे पहुँच गए है और वो भी उन्होंने GDP नापने का तरीका बदला GDP नापने का तरीका बदल दिया तो अगर आप हमारे तरीके से पुराने तरीके से GDP नापो तो आज 5% GDP growth rate है हिंदुस्तान का बाई और बेनो हिंदुस्तान के सब दुश्मन मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ मगर हिंदुस्तान के सब दुश्मन चाते हैं और चाते थे कि हिंदुस्तान की शक्ती हिंदुस्तान की अर्थवबस्ता नश्ट की जाए और वो काम दुश्मनों ने नहीं किया वो गाम हमारे प्रधान मंत्री ये किया और फिर अपने आपको प्रधान मंत्री देश भक्त कहते है पूरा का पूरा पैसा दो तीन उद्योग पतियों को पकड़ा दिया है सब उद्योग पतियों को नहीं इस देश में बहुत सारे इमानदार उद्योग पती है और मैं इस बात को मानता हूँ कि अगर किसान इस देश को बनाता है मज़ूर इस देश को बनाता है छोटा दुकांदार इस देश को बनाता है तो इमानदार उद्योग पती भी इस देश को बनाता है मगर पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोधी ने मैं एक नाम लेता हूँ एक नाम लेता हूँ पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोधी ने अदानी को पच्चास कॉंट्राइक दिये एक लाग करोर रुपे से जादा देश के एरफ़र्ट पक्रादिये देश के पॉर्ट पक्रादिये बिना कॉंट्रेक्टे दे दिया फ्यू जू तिया कि इसको आप क्या कहेंगे के इसको आप चोरी नहीं कहेंगे इसको अप रस्टाचाप नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसको एक लाच चालिस हजार करोर रुपए कुछी दिन पहले 15-20 लोगों का कर्जा माप किया है आप से आप से टेलेफोन इस्तिबाल करने के लिए 50% रेट बढ़ा देंगे और फिर बड़े से बड़े उद्योग पतियों का 60,000 करोड रुपए माप कर देंगे अर्थ विवस्तक क्या होती है जब तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों के पास, किसानों के पास, मजदूरों के पास युवाओं के पास जेब में पैसा नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान के अर्थ विवस्ता आगे नहीं जा सकती मैं आपको समझा देता हूँ हिंदुस्तान का किसान मजदूर युवा आप लोग माल खरीते हो जब आप के जेब में पैसा होता है आप चीजे खरीते हो खरीतों नहीं खरीते हो शर्ट पैंट जूता मोबाइल फोन काले चश्मे जैसे आपके हैं ये आप खरीदते हो जब आप खरीदते हो फैक्टरिया ये चीज़े बनाती है जब फैक्टरिया ये चीज़े बनाती है आप ही लोगों को उन फैक्टरियों में रोजगार मिलता है ये एकनॉमिक सिस्कम है पैसा पहले गरीब लोगों ये जेब में डालो किसानों के हाथ में डालो मजदूरों के हाथ में डालो वही पैसा किसान मजदूर छोटे दुकानदार पैसे का प्रयोग करेंगे चीज़े खरीदेंगे डिमांड बनेगा डिमांड बनेगा फैक्टरिय बनाएंगे नरेंडर मोदी ने आप सब के जेब में से पैसा छीन के निकाल दिया बगेल जी ने कहा 36 गड़ में 2500 रुपे दान के मिलते हैं मध्यप्रदेश, राजिस्तान 36 गड़, करनाटा पंजाब इन प्रदेशों में हमने कर्जा माफ क्यों किया इन प्रदेशों में हम सही MSP क्यों देते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के किसान के बिना हिंदुस्तान के किसान के बिना अर्द विवस्ता आगे जा ही नहीं सकती मन्रेगा हमने क्यों दिया क्योंकि हम जानते हैं हिंदुस्तान के मजदूर के बिना ये देश आगे नहीं जा सकता है तो नरेंद मोधी ने पूरा पैसा खीट के अपने दो-तीन चार मित्रों को दे दिया और हिंदुस्तान की अर्दवेवस्ता को नश्ट कर दिया मगर वो वहाँ नहीं रुके वो वहां नहीं रुके बातने का काम करते है आपने पुरे देश ने नरेंदर मोदी को चुना क्यूं चुना हिंदुस्तान को मद्बूत करने के लिए चुना अर्ध व्यवस्ता को मद्बूत करने के लिए चुना युवाओं को रोजगार देने के लिए चुना वो काम नरेंद्र मोदी ने नहीं किया 4% पे जीडी पे पहुँच गई 43 साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज बिन भर किसारा अतमतिया करने है मैंने पार्लिमेंट में सवाल पूछा भाई बताओ हिंद्र मोदी की सरकार है कितने किसानों ने आतमतिया की सरकार जवाब देती हमें मालूम नहीं पार्लिमेंट में सवाल का जवाब देती हमें मालूम ही नहीं पर देशों से जाके पूछिए हमें नहीं मालूम इनको ये भी नहीं मालूम कि हिंदुस्तान की रीड की हड़ी के किसान कितने किसानों ने अपनी जान ली शर्मानी चाहिए इन लोगों को मगर पूरे देश को मालुम है पूरा देश जानता है यहां हालत क्या है और फिर ये बाटने का काम शुरू करते है एक धर्म को दूसरे धर्म से जम्मू कश्मीर में नौर्टीस्ट में जाएए असाम जाएए मिजोराम जाएए मनिपूर जाएए नागालेंड जाएए अरुना चल जाएए देखिए नरेन रमोदी ने क्या काम किया है जला दिया है उन प्रदेशों को आग लगा दिया असाम में बाटने का काम करते हैं देश को कमजोर करने का काम करते हैं और आप लोग जो सब यहां आए हो और जो करोड़ों लोग इस प्रोग्राम को टीवी पे देख रहे हैं मैं आप से बात कर रहा हूँ आप इस देश को बाटते नहीं हो आप इस देश को अपने खुण पसीने से अपने दिल से ख़ड़ा करते हो रोज छोटे दुकांदार किसान, मजदूर बेरोज़गार युवा ये सब लोग मिलकर इस देश को ख़ड़ा करते हैं ये आपका खुण है ये आपका पसीना है और आपके देश को कमजोर किया जा रहा है हमारे देश को कमजोर किया जा रहा है बोटा जा रहा है और आपके अर्द्वेवस्ता को नश्ट किया जा रहा है और कारण यही है कि नरेंद्र मोदी जी सिर्फ एक बात को देखते हैं एक बात के बारे में सोचते हैं एक चीज के बारे में सोचते हैं कि उनके हाथ में सत्ता है हां या ना सत्ता के लिए हमारे प्रधान मंत्री कुछ भी कर देंगे सत्ता के लिए अर्जविबस्ता को नश्ट कर देंगे हिंदुस्तान में सब युवाओं को बेरोजगार कर दें नरेंद्र मोदी रोज दिखाई देते दिखते हैं न कितने घंटे दिखते हैं दिन बढ़ दिखते हैं न भाईया यह जो टीवी पर 30 सेकंड का जो एड़र्टिस्मेंट आता है वो कितने का आता है लाकों रुपय का आता है न तो ये नरेंद्र मोधी जो दिन बर टीवी पे दिखाई देते हैं और हिंदुस्तान के बागी नेता कोई नहीं दिखता मनमौन सिंग शी को आप टीवी पे देखते हो नहीं देखते न तो इसका पैसा कौन दे रहा है इसका पैसा कौन दे रहा है इसका पैसा वो लोग दे रहे हैं जिनको नरेंद्र मोधी आपका पैसा छीन कर दे रहे है ये सचाई देश की और मैं मीडिया वालों से कहना चाहता हूँ देखो आप पर बहुत बड़ी जिम्यदारी पढ़ती है हमारी सरकार थी आप हमारी सरकार पर आक्रमन करते थे और आपने सही किया मैं स्टेज से कह रहा हूँ कि आपने अपना काम किया मगर आज वो अपना काम आप अपना काम भूल गए हो आज अपना काम भूल गए हो मगर आप भी देशवासी हो आप भी इस देश के हो और मैं हिंदुस्तान की सब इंस्टिटूशन के लोग से कह रहा हूं हर इंस्टिटूशन में जो लोग बैठे हैं जाए वो हमारे कॉर्ट में बैठे हो चाहे वो मीडिया में बैठे हो चाहे वो सरकारी आफिसेज में बैठे हो चाहे वो ब्यूरोक्राट्स हो आप ये बात याद रखिए जिम्मेदारी आपकी भी है जब आपको दबाया जाता है कुछला जाता है, धमकाया जाता है आप पर आकरमन होता है मीडिया के लोगों पर आक्रम होता है तो ये आप पर आक्रमन नहीं हो रहा है ये हिंदुस्तान की आत्मा पर आक्रमन हो रहा है तो मैं आप सबसे कहना चाहता हूँ बहुत समय हो गया इस देश को डराया जा रहा है दबाया जा रहा है अब कॉंग्रेस वाला तो कभी डरता नहीं है कॉंग्रेस वाला बबर शेर होता है नहीं डरता किसी से मगर मैं उन लोगों से कह रहा हूँ जो सरकारी आफिसेज में बैटे हैं जो मीडिया में बैटे हैं मैं उन लोगों से कह रहा हूँ डरो मत आपके साथ कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है मिलकर हिंदुस्तान के लिए हमें लड़ना है और जो आज डर है डर का महौल है नफरत का महौल है इस महौल को हिंदुस्तान की जनता कॉंग्रेस पार्टी हम सब मिलके मिटा डालेंगे आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहन